हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग जावा के कोर्स को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। देखिए, आज मैं ना आपसे कुछ बेसिक बातें करने वाला हूँ कि जावा लैंग्वेज पढ़ने से पहले आपको क्यों सी और सी प्लस प्लस पढ़नी चाहिए। होता क्या है, जब भी आप कोई भी लैंग्वेज सीखते हो तो लैंग्वेज का जो कोर कॉन्सेप्ट होता है ना, वेरिएबल्स क्या होते हैं या फंक्शंस क्या होते हैं या कंट्रोल स्टेटमेंट किस तरह से होते हैं, उनको हम किस तरह से यूज करते हैं, वो चीज़ें कॉमन होती हैं हर एक लैंग्वेज में। अब अगर मैं यहाँ पर सी और सी प्लस प्लस की पहले बात करूँ तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जावा पढ़ने से पहले सी और सी प्लस प्लस पढ़ लो, क्योंकि अगर आपको सी और सी प्लस प्लस या अगर मैं कहूँ सी प्लस प्लस आता है तो कांग्रेचुलेशन, आपको कोर जावा का सब कुछ आता है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। थोड़ा बहुत माइन्यूट डिफरेंस होगा सिर्फ और सिर्फ सिंटैक्स का, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। इसीलिए अगर आपको सी प्लस प्लस आती है तो आप जावा मैक्सिमम टेन डेज में कोर जावा को सीख सकते हो, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर सिंटेक्स का डिफरेंस होगा। जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सी प्लस प्लस है वो भी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming है, तो वहाँ पर जो भी आपने फीचर्स पढ़े होंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming के, वो सारी सारी चीज़ें जावा लैंग्वेज में भी आ जाएंगी। तो पूरा पूरा कॉन्सेप्ट ही सेम है। जैसे सी प्लस प्लस में आपने क्लास का कॉन्सेप्ट सीखा था और वहाँ पर आपने स्ट्रक्चर का भी कॉन्सेप्ट सीखा था, तो जावा में सिर्फ और सिर्फ क्लास का कॉन्सेप्ट मिलता है। जैसे सी प्लस प्लस में आपने एक्सेस स्पेसिफायर पढ़े थे, पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, ये सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें जावा में भी लागू होती हैं। तो जैसे अगर मैं, अ, सी प्लस प्लस की बात करूं तो मैं इस कोर्स को ओपन कर लेता हूं। पहले अगर आपको सी और सी प्लस प्लस सीखना है तो हमने कंप्लीट playlist बना के रखी है, ये फुल कोर्स है, अप टू डेट कोर्स है और बेस्ट कोर्स है। तो यहाँ से पहले आप इस playlist को एक्सेस करके सी लैंग्वेज अच्छे से सीखो। उसके बाद आपने सी सीख लिया तो सी प्लस प्लस सीखना आपके लिए बहुत ईजी होगा। और जब आपने सी और सी प्लस प्लस दोनों को सीख लिया तो कोर जावा आपको ऑटोमेटिक आती है, सिर्फ और सिर्फ सिंटेक्स सीखना है। मैं गारंटी देता हूं कि सिर्फ और सिर्फ दो घंटे में आप कोर जावा पूरी पूरी सीख सकते हो, क्योंकि वहां पर आपको कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे जो सी प्लस प्लस में नहीं रहे होंगे, बाकी सारा कुछ तो वही है। ओके, तो यहां से पहले आप सी और सी प्लस पढ़ लो, ये पढ़ना रिकमेंडेड नहीं है। देखिए होता क्या है, जैसे मैं यहाँ पर सी प्लस प्लस का अपना कोर्स ओपन करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हमने थोड़ा बहुत हिस्ट्री बताई, जैसे यहाँ पर देखिए वेरिएबल्स का कॉन्सेप्ट हमने बताया, वेरिएबल्स क्या होते हैं, ओके, कीवर्ड्स क्या होते हैं, ऑपरेटर्स क्या होते हैं। और ऑपरेटर्स में ये सारी चीज़ जो हमने बताई, operator precedent and associativity rule, यहाँ पर जो भी टाइप के ऑपरेटर्स हमने पढ़े हैं, ये सारे सारे ऑपरेटर्स या जो भी हमने कंट्रोल स्टेटमेंट पढ़ के रखे हैं, स्विच वगैरह, लूप्स वगैरह, ब्रेक वगैरह, गो टू, या जो भी हमने यहाँ फंक्शन पढ़ा है, ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट कहाँ है, जावा में भी है। तो C language, C plus plus में हम लोग बेसिकली क्या करते थे, जो हमारा मेन फंक्शन हुआ करता था उसको हम लोग किसी क्लास के अंदर नहीं रखते थे। जावा में अगर आप मेन फंक्शन को भी क्लास के अंदर रख देते हो, जावा में मेन फंक्शन को भी क्लास के अंदर रख देते हो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है और इसीलिए मैं स्टूडेंट को रिकमेंड भी करता हूँ कि जावा स्टार्ट करने से पहले उनको सी और सी प्लस प्लस ज़रूर पढ़ना चाहिए। ऐसा करने से न केवल वो दो एडिशनल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख पाएंगे, बल्कि जब जब आप ये दोनों लैंग्वेज सीख रहे होंगे सी और सी प्लस प्लस, तो उसी टाइम पर आप कोर जावा भी सीख रहे होंगे। ओके, तो आई होप कि मैं ये आपको बताना चाहता था। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप सी, सी प्लस प्लस पहले सीख रहे हैं जावा पढ़ने से पहले कि नहीं। हालांकि मैं आपको सारी चीज़ें पढ़ाने वाला हूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप जावा को एज अ फर्स्ट लैंग्वेज भी पढ़ना चाहते हो तो भी मैं सारी चीज़ें कवर करूंगा। लेकिन वही बात आ जाती है कि जब आप लैंग्वेज सीखते हो तो आपको कोर कॉन्सेप्ट सीखने को मिलता है, तो वही चीज़ें बार बार हर लैंग्वेज में एक्सप्लेन करना ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है, टाइम लग जाता है। इसलिए मैं चाह रहा था कि उस चीज़ को अवॉइड कर दूँ, लेकिन आई होप कि ये आपके चॉइस पर डिपेंड करता है। हो सकता है कि आप सी और सी प्लस प्लस ना पढ़ें, जावा आप पहली language as a first language पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, तो फिर ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं सारी चीज़ों को कवर करूं। तो मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ, लेकिन उतना इन डेप्थ में नहीं जाऊँगा। तो अगर आपको देखिए लैंग्वेज क्या होती है उसका आइडिया लेना है तो आप या सी, सी प्लस प्लस से स्टार्ट करो, और अगर आपने ये दो लैंग्वेज पढ़ ली तो आप कोई भी लैंग्वेज बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हो। ओके, तो ठीक है, आ, मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में जहां पर हम लोग जावा को अच्छे से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो ये जावा का मैं पूरा फुल फ्लेश्ड कोड बनाने वाला हूं स्क्रैच से एंड तक। ये कोर्स कोई भी कर सकता है, चाहे आप स्टूडेंट हो या किसी भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो या अभी अभी आपने कहीं ज्वाइन किया है, ये सबके लिए है। और बिलीव मी, जो भी हमने यहाँ पर कंटेंट डिसाइड किया है अभी कोर जावा के लिए, वो बहुत ही ऑसम है। यहाँ पर हमने लिखा भी है कुछ कुछ कॉन्सेप्ट जो मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ, और उसके बाद हम लोग एडवांस जावा की तरफ मूव करेंगे या बैकएंड की प्रोग्रामिंग किस तरह से हम लोग जावा का यूज करके करते हैं। Okay, so thank you.